बच्चों, इस वीडियो में प्लस टू क्लास के मैथ सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर सेवन integrals की एक्सरसाइज सेवन पॉइंट थ्री कर रहे हैं, integration using trigonometric identities. Question number thirteen and fourteen, क्या निकालना है इनका integration. क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, we have to find the integration. As we know cos two theta is equal to two cos square theta minus one, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, that this is integrating function two cos square x minus one minus, ये माइनस का निशान, cos टू अल्फा होगा तो two cos square alpha minus one, but minus minus क्या हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, divided by cos x minus cos alpha into d x. Then यहाँ से वन से वन कैंसिल हो गया, टू इनमें से कॉमन हो गया, टू बाहर ले लीजिए, cos square x minus cos square alpha divided by cos x minus cos alpha into d x हो गया। अब a square minus b square वाला फार्मूला अगर हम यूज़ करें तो ये वैल्यू हमारे पास क्या बन जाएगी, cos x minus cos alpha into cos x plus cos alpha divided by cos x minus cos alpha into d x. ये हमारे पास क्या हो गया, कैंसिल हो गया, क्या बचा, integration only cos x plus cos alpha into d x. ठीक है, इनका integration करेंगे तो क्या बन जाएगा, कोस एक्स का क्या था, sine x, two into sine x, cos alpha x नहीं है तो ये कांस्टेंट है, इसका नहीं होगा, प्लस अगर हम इसको अलग से ऐसे लिख सकते हैं cos alpha into one into d x, तो वन का एक्स होता है तो यहाँ पे x cos alpha and plus constant of integration हो जाएगा। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फोर्टीन में हमारे पास cos x minus sine x upon one plus sine two x, इसका integration करना है। इसमें क्या करते हैं हम, cos x minus sine x, one को कैसे लिखा जा सकता है, देखिए sine square theta plus cos square theta की वैल्यू क्या होती है, वन होती है, एंड साइन टू थीटा क्या होता है, two sine theta cos theta. ठीक है, तो हमने वन की जगह अगर हम क्या लिख लें, sine square x Sine square x plus cos square x, one की जगह हमने ये रख लिया, साइन टू एक्स की जगह two sine x cos x d x हो गया। ठीक है, नीचे आइडेंटिटी बन गई हमारे पास, ऊपर तो cos x minus sine x divided by a square plus b square plus two a b बन गया, तो ए प्लस बी का square sine x plus cos x का स्क्वायर इंटू डी एक्स हो जाएगा। इसको हमने आइडेंटिटी बना लिया। अब हमने क्या किया, let this is equation one, इसको हमने टी पुट कर लिया, sine x plus cos x को हम टी पुट कर लेते हैं। Let sine x plus cos x is equal to t, differentiate करें हम इसको विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो साइन एक्स का तो क्या हो जाएगा कोस एक्स, कोस एक्स का माइनस साइन एक्स, डिफ्रेंशिएशन हो गया into d x is equal to किसके हो जाएगा डी टी के, या इधर करें तो d t upon d x, वो इधर जाके मल्टीप्लाई किया है, तो cos x minus sine x d x की वैल्यू हमारे पास क्या हो गया डी टी हो गया। पुटिंग इन, पुटिंग इन वन, तो integration क्या बन जाएगा, ऊपर वाला हमारे पास क्या बन गया डी टी, एंड नीचे sine x plus cos x को हमने टी पुट किया है तो ये टी स्क्वायर हो गया। दैट मीन्स टी की power minus two d t. आज जब हम इसका integration करेंगे तो क्या बन जाएगा, एक पावर ऐड करेंगे तो टी की पावर माइनस वन, जब एक माइनस टू में प्लस वन ऐड करोगे तो माइनस का वन ही रहेगा, एंड डिवाइडेड बाई जो पावर होती है उसी से हम क्या कर देते हैं डिवाइड कर देते हैं, and plus constant of integration, constant of integration. इसके बाद ये वैल्यू क्या हो जाएगी माइनस, माइनस वन अपॉन, ये नीचे जाके प्लस का हो जाएगा प्लस का c, that implies minus one upon t की वैल्यू, टी हमने क्या पुट किया था sine x plus cos x plus c is your answer. तो बहुत ही आसान से थे दोनों। चलिए अब नेक्स्ट करते हैं question number 15। 15 ten raise to power three two x secant two x, हमने इसका integration करना है डी एक्स। हम इसको कैसे लिख सकते हैं, देखिए हम इसको टेंजेंट स्क्वायर टू एक्स, इस एक पावर को हम पीछे ले जाते हैं, into secant two x into tangent two x d x हो गया। तीन पावर थी, दो अलग अलग पावर में हमने इसको तोड़ लिया। अब टेंजेंट स्क्वायर टू एक्स को हम कैसे लिख सकते हैं, Secant square tan square theta secant square theta minus one, secant square two x minus one into secant two x tangent two x d x हो गया। इसको हमने इस रूप में लिख लिया है। अब अलग अलग मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास ये दो बन जाएंगे, सीकेंट स्क्वायर टू एक्स, इनको मल्टीप्लाई करोगे into secant two x tangent two x, फिर माइनस अलग ही कर लेते हैं into d x minus integration of, इसको मल्टीप्लाई करेंगे secant two x into tangent two x d x, ठीक है। अब यहाँ पे secant x tan x, secant x tan x का तो अगर हम integration की बात करें तो हमारे पास क्या बनता है, हमें ये पता है सीकेंट थीटा का जो डिफ्रेंसिएशन होता है that is secant theta into tangent theta, तो इसका integration ये हो जाएगा, that means secant two x, मैं इसका integration ही बता रहा हूँ, secant two x but x का कोएफिशिएंट कितना टू, टू से डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा divided by two and plus c, और इसको हमने एज इट इज रख लिया अभी secant square two x into secant two x into tangent two x d x. अब इसको सोल्व कर रहे हैं हम, let this is one, so I one name दे दिया हमने इसको secant square two x into secant two x into tangent two x d x. इसमें मैंने पुट सीकेंट टू एक्स को मैंने टी पुट कर दिया, सीकेंट टू एक्स को हमने टी पुट कर दिया। डिफ्रेंशिएट करते हैं, differentiating with respect to x, ये क्या बन जाएगा, सीकेंट थीटा का क्या होता है, secant theta tangent theta, that means secant two x into tangent two x, और टू एक्स का क्या बन जाएगा two into d x is equal to d t हो जाएगा। अब ये वैल्यू इसमें पुट कर दीजिए, सो हमारे पास I one क्या बन जाएगा, ये हमने टी पुट किया है तो ये बन गया टी स्क्वायर, और इसकी वैल्यू हमारे पास क्या बन गई डी टी। तो जब आप इसका integration करेंगे क्या बन जाएगा, टी की three upon three plus c बन जाएगा, कांस्टेंट कांस्टेंट ऐड होके वैल्यू कांस्टेंट ही रहेगी, और टी की वैल्यू अगर मैं पुट कर दूं तो secant cube two x upon हमारे पास कितना बन गया, अच्छा टू से भी डिवाइड करेंगे भाई, ये हमें secant two x tangent two x से डी टी था तो ये इधर जाके डिवाइड हो जाएगा, अपॉन टू हो गया। टी की three upon three into two करोगे तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, सिक्स हो जाएगी। Secant cube two x upon six and plus का c, putting in one, putting in one, तो हमारे पास integration क्या बन जाएगा, ये वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, secant, secant cube two x upon six plus, ये माइनस था यहाँ पे, minus of secant two x upon two plus का सी हो गया। इसका integration मैंने यहाँ पे कर दिया, ठीक है, इंटरेस्टिंग था। चलिए अब नेक्स्ट सिक्सटीन्थ में क्या है, ten raise to power four x, इसका integration करना है डी एक्स। इसको हम कैसे लिख सकते हैं, tan square x into tan square x into d x. Tangent square को हम कैसे लिख सकते हैं, जैसे इसमें हमने लिखा था secant square theta minus one, secant square x minus one into tangent square x d x हो गया। अब मल्टीप्लाई करके integration लें हम इनका, secant square x into tan square x and d x. अब इसके साथ मल्टीप्लाई करें integration of tan square x d x. इसका integration नहीं है हमारे पास, सीकेंट स्क्वायर का है, तो इसको हम आगे कैसे लिख सकते हैं, सीकेंट स्क्वायर एक्स इंटू, या हम इसमें पुट कर दें, पुट सीकेंट एक्स, अगर मैं सीकेंट एक्स को टी पुट कर दूं, secant x differentiating with respect to x करेंगे, हमारे पास क्या बन जाएगा, secant square x d x की वैल्यू हमारे पास क्या बन जाएगी, डी टी बन जाएगी, secant square x d x. इसमें पुट करेंगे तो ये हमारे पास वैल्यू बन जाएगी, आ, ये हमारे पास टी है तो टी का स्क्वायर सीकेंट स्क्वायर, यहाँ पे हम सीकेंट एक्स की जगह टेंजेंट एक्स को पुट करेंगे, put tangent x is equal to t, फिर टेंजेंट एक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो secant square x d x, ये हमने गलत ले लिया था। तो अब यहाँ पे हमारे पास secant square x d x तो हमारे पास क्या बन गया, डी टी बन जाएगा और ये बनेगा t square. So t square into d t, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, tangent square x d x को आगे हम टुकड़ों में बांट सकते हैं, secant square x minus one into d x हो गया। यहाँ पे वैल्यू हमारे पास integration करेंगे टी की three upon three plus constant of integration बाद में लिख देंगे, माइनस इसका integration करेंगे सीकेंट स्क्वायर एक्स का tangent x minus tangent x minus minus plus x and plus constant of integration. अब टी की जगह वैल्यू पुट कर दीजिए, ये वैल्यू बन जाएगी हमारे पास tangent cube x upon three minus का टेंजेंट एक्स प्लस का एक्स प्लस का सी। ये आपका फाइनल आंसर आ गया।
चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चंस के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।